हेलो गाइस, 110 शब्द प्रति मिनट EDITORIAL dictation स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच रक्षा और सामरिक संबंधों को और मजबूत बनाने का संकल्प दोनों मुल्कों की चिंताएं बताता है। इसलिए भविष्य में सामरिक रिश्तों को बढ़ाना दोनों ही देशों के हित में होगा। स्टॉप। खास बात यह है कि दोनों देशों के बीच रक्षा और विदेश मंत्रियों के बीच एक साथ वार्ता यानी टू प्लस टू की बातचीत पहली बार हुई है। स्टॉप। वैसे तो इस वार्ता के मुख्य बिंदु आतंकवाद और हिंद प्रशांत क्षेत्र रहे कॉमा लेकिन अफगानिस्तान के मौजूदा हालात पर भी पर दोनों देशों ने अपनी चिंता जताई। स्टॉप। ऐसा नहीं है कि ये मुद्दे सिर्फ इन दोनों देशों को ही प्रभावित कर रहे हैं कॉमा बल्कि इनका सरोकार दूसरे देशों से भी है। स्टॉप। इसलिए दोहरे प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ताओं का महत्व कहीं ज़्यादा बढ़ गया है। स्टॉप। पिछले साल जब जून में भारत और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्रियों ने बात की थी तब ऐसी वार्ताओं के दौर शुरू करने पर सहमति बनी थी। स्टॉप। यह टू प्लस टू वार्ता उसी कड़ी में है। स्टॉप। इस बैठक की अहमियत इसलिए भी बढ़ गई है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों ही क्वाड समूह के सदस्य हैं। स्टॉप। समूह के बाकी दो सदस्य अमेरिका और जापान हैं। स्टॉप। इस महीने के अंत में अमेरिका में क्वाड समूह के नेताओं की बैठक भी होने वाली है। स्टॉप। देखा जाए तो चीन क्वाड देशों के लिए चुनौती बना हुआ है। स्टॉप। अमेरिका के साथ लंबे समय से व्यापार युद्ध ने इस टकराव को बढ़ाया है। स्टॉप। जापान के साथ द्वीपों पर कब्जे को लेकर चीन के विवाद चल ही रहे हैं। स्टॉप। चीन ने पिछले साल ऑस्ट्रेलिया से होने वाले आयात पर भारी शुल्क थोप दिए थे कॉमा उससे दोनों में तनाव पैदा हो गया है। स्टॉप। जहां तक सवाल है भारत और चीन के रिश्तों का कॉमा तो ये किसी से छिपे नहीं है। स्टॉप। चीन ने पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में भारतीय सैनिकों पर हमला कर सीमा विवाद को और बढ़ाया ही है। स्टॉप। फिर दक्षिण चीन सागर से लेकर हिंद महासागर तक चीन की विस्तारवादी नीतियों ने अमेरिका सहित कई देशों की नींद उड़ा दी है स्टॉप यह खतरा भारत के लिए भी कम गंभीर नहीं है स्टॉप इसलिए क्वाड समूह के सदस्य देशों की बैठकों में चिंता का बड़ा केंद्र हिंद प्रशांत क्षेत्र बना हुआ है स्टॉप हाल में चीन ने दक्षिण चीन सागर मंत नए नौवहन नियम लागू कर दिए हैं स्टॉप जाहिर है कॉमा यह कई देशों को नागवार गुजरा होगा स्टॉप भारत के लिए भी इससे मुश्किलें पैदा होंगी स्टॉप इसलिए क्वाड समूह की प्राथमिकता अब हिंद प्रशांत क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय नियमों के अनुरूप नौवहन संचालित सुनिश्चित करने की है कॉमा ताकि समुद्री जल क्षेत्रों पर सभी देशों का समान अधिकार बना रहे स्टॉप पैरा समझा यह भी जाना चाहिए कि भारत और ऑस्ट्रेलिया जैसे सहयोगियों के बिना अमेरिका के लिए चीन के बढ़ते कदमों को रोक पाना आसान नहीं है स्टॉप और इसलिए भारत और ऑस्ट्रेलिया की भूमिका ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गई है स्टॉप दोनों देशों के लिए अफगानिस्तान का मुद्दा भी समान रूप से महत्वपूर्ण है स्टॉप वहां भी चीन केंद्रीय भूमिका में है स्टॉप तालिबान के कब्जे के बाद ज़्यादातर देश आतंकवाद बढ़ने को लेकर आशंकित हैं स्टॉप ऐसे में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सामरिक और रक्षा सहयोग बढ़ना वक्त की ज़रूरत मानी जा सकती है स्टॉप भारत चाहता है कि ऑस्ट्रेलिया की रक्षा क्षेत्र की कंपनियां यहां आकर निवेश करें स्टॉप पिछले कुछ वर्षों में दोनों देशों के बीच महत्वपूर्ण रक्षा और सैन्य समझौते भी हुए हैं स्टॉप यह मौका सिर्फ भारत ऑस्ट्रेलिया रिश्तों को मजबूत करने का ही नहीं कॉमा बल्कि एशियाई क्षेत्र में बड़ी भूमिका निभाने का भी है स्टॉप तभी क्षेत्रीय और वैश्विक चुनौतियों का सामना किया जा सकेगा स्टॉप पैरा काफ़ी समय से लड़खड़ाती हुई आगे बढ़ रही अर्थव्यवस्था को औद्योगिक उत्पादन में बढ़ोतरी से काफ़ी सहारा मिला है स्टॉप जुलाई में औद्योगिक उत्पादन की दर में साढ़े ग्यारह फीसद की उछाल दर्ज हुई है। इसके साथ ही विदेशी मुद्रा भंडार में भी उत्साहजनक वृद्धि हुई है स्टॉप पिछले साल कोरोना के चलते पूरे देश में पूर्णबंदी करनी पड़ी थी स्टॉप उसका सबसे बड़ा असर उद्योग धंधों पर पड़ा कॉमा करीब दो महीने तक औद्योगिक उत्पादन ठप रहा स्टॉप उसका नतीजा यह हुआ कि औद्योगिक विकास दर ने ज़बरदस्त गोता खाया और पूरी अर्थव्यवस्था नकारात्मक चौबीस फ़ीसद पर पहुंच गई थी। स्टॉप पहले से ही हिचकोले खा रही कॉमा नीचे की ओर रुख कर चुकी अर्थव्यवस्था के लिए यह सबसे बड़ा झटका था। स्टॉप आशंका जताई जा रही थी कि अब भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए संभलना काफ़ी मुश्किल होगा। स्टॉप तब सरकार ने औद्योगिक क्षेत्रों के लिए कई प्रोत्साहन पैकेज घोषित किए। स्टॉप खासकर भवन निर्माण आदि के क्षेत्र में बरसों से बनी हुई सुस्ती तोड़ने के लिए कई बंदिशें हटाई गईं कॉमा प्रोत्साहन पैकेज घोषित किए गए। स्टॉप उसके सकारात्मक नतीजे अब दिखने शुरू हो गए हैं। स्टॉप खनन और बिजली क्षेत्र का जो उत्पादन निराशाजनक बना हुआ था कॉमा वह भी उत्साहजनक रूप से बढ़ा है। स्टॉप पैरा अच्छी बात यह भी है कि पिछले तीन महीने से खुदरा महंगाई की दर छः फ़ीसद से ऊपर बनी हुई थी कॉमा वह कुछ नीचे उतरी है। स्टॉप उत्पादन की दर बढ़ेगी कॉमा तो महंगाई के कुछ काबू में आने की उम्मीद बनी रहेगी। स्टॉप हालांकि बैंक दरों को लेकर तमाम सावधानियां बरतने के बावजूद रिजर्व बैंक के लिए बाजार में पूंजी का प्रवाह बढ़ाना चुनौती बना हुआ है। स्टॉप पर उसे उम्मीद है कि धीरे धीरे इसमें भी सुधार आएगा। स्टॉप इसे विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी से जोड़कर देखा जा रहा है। स्टॉप मगर विदेशी मुद्रा भंडार बेशक गाढ़े वक्त में देश की अर्थव्यवस्था को संभालने में मदद करता है कॉमा पर इसकी बढ़ोतरी भी सवालों के घेरे से बाहर नहीं है। स्टॉप निर्यात सबसे निचले स्तर पर बना हुआ है कॉमा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश भी आशाजनक रूप से आकर्षित नहीं हो पा रहा कॉमा फिर विदेशी मुद्रा भंडार के टिकाऊ रह पाने को लेकर स्वाभाविक ही आशंका बनी हुई है। स्टॉप फिर कॉमा बाजार में पूंजी का प्रवाह बढ़ाने और अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है प्रति व्यक्ति आय और क्रय क्षमता बढ़ाना कॉमा उस दिशा में अभी कामयाबी मिलती नहीं दिख रही। स्टॉप यह तभी हो सकता है कॉमा अब रोजगार के नए अवसर सृजित हों।
स्टॉप पैरा रोज़गार के नए अवसर सबसे अधिक मझोले कॉमा लघु और सूक्ष्म उद्योगों में सृजित होते हैं स्टॉप भारी उद्योगों में उत्पादन की तुलना में रोज़गार के अवसर बहुत कम होते हैं स्टॉप इसलिए भारी उद्योगों में उत्पादन बढ़ने से बहुत उत्साहित नहीं हुआ जा सकता स्टॉप कोरोना काल में लाखों लोगों की नौकरियां चली गईं कॉमा लाखों लोगों के दैनिक उद्यम छिन गए स्टॉप बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने खुदरा व्यापार में तो तेज़ी से तरक्की की कॉमा पर स्थानीय खुदरा बाजार काफ़ी सिकुड़ गया स्टॉप अगर असंगठित क्षेत्र पर पड़ी कोरोना बंदी की मार का आकलन करें कॉमा तो अर्थव्यवस्था के लिए कोई अच्छी तस्वीर नहीं बनती स्टॉप हालांकि सरकार आत्मनिर्भरता बढ़ाने पर जोर दे रही है कॉमा पर जो बाहरी कंपनियां यहां पहले से कारोबार कर रही थीं कॉमा वे छोड़कर जाने लगे कॉमा तो यह भी कोई अच्छा संकेत नहीं स्टॉप पिछले दो सालों में करीब छह बड़ी मोटर कंपनियां अपना कारोबार समेट चुकी हैं स्टॉप ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी का असर उद्योग धंधों पर भी पड़ रहा है कॉमा महंगाई पर काबू पाना तो कठिन है ही स्टॉप इसलिए औद्योगिक उत्पादन में बढ़ोतरी से उत्साह के बीच बुनियादी कमियों को सुधारने पर भी विचार जरूरी है फुल स्टॉप।